हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर नीलम आपका अपनी चैनल स्टडी एंड रिसर्च में स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम स्टडी करने जा रहे हैं ओल्ड पेपर की, और ये पेपर मैंने लिया है 2008 का, जो कि दिसंबर में हुआ था। और इसका जो एंशिएंट पार्ट है मैं पहले ही कल अपलोड कर चुकी हूँ। जिन लोगों ने नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ है प्राचीन इतिहास के नाम से, और वहाँ से वो वीडियोस देख सकते हैं। आज हम लोग मिडवल हिस्ट्री के जो क्वेश्चंस इसके हैं उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए सॉल्व करना शुरू करते हैं। इस तरह का वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आसानी से आपको मिल सके। और जो भी ये पेपर मैं अपलोड करती हूँ उसको मैं तीन पार्ट में डिवाइड करके अपलोड करती हूँ। एंशिएंट पार्ट अलग, मिडवेल अलग और जो मॉडर्न है उसको अलग कर देती हूँ। तो आप देख सकते हैं इसे। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है मिडवल हिस्ट्री का, अली मोहम्मद खान। अली मोहम्मद खान हो जाएंगे मीरात ए अहमदी। जियाउद्दीन बर्नी, जियाउद्दीन बर्नी को हम करेंगे फतवाए जहांदरी से। भीमसेन, भीमसेन हो जाएंगे नुस्खाए दिलकुशा। ये वाला क्वेश्चन जो है ये अभी जो दिसंबर में एग्जाम हुआ था नेट का उसमें आया भी था। इनायत खां, इनायत खां है शाहजहां नामा। तो अगर आप लाइन से सारे वीडियोस देख रहे हैं ओल्ड पेपर के तो आप देखेंगे काफ़ी क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो रिपीट होते रहते हैं। तो ओल्ड पेपर सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर आप नेट की तैयारी कर रहे हैं तो उसके पेपर्स ज़रूर सॉल्व करिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैंने सीक्वेंस वाइज जो है बहुत सारे पेपर सॉल्व कराए हैं। दिसंबर 19 से सारे पेपर सॉल्व किए हुए हैं और हम अब बैक साइड में जा रहे हैं। आज हमने दिसंबर 2008 का पेपर लिया है, इसके बाद हम जून 2008 का पेपर लेंगे और ऐसे ही बैक साइड में जा रहे हैं। आगे देखते हैं, यहाँ पे भी एक सूची दी गई है। सूची एक को हमें सूची दो से सुमेलित करना है। तो यहाँ पे हो जाएगा शाह मीर, शाह मीर को हम करेंगे कश्मीर से। और फिर जफ, जफ़र खान है, जफ़र खान कर देंगे गुजरात से। मलिक राजा, मलिक राजा को हम करेंगे कश्मीर से और जौना खां खानदेश से। यहाँ पे भी देखिए सूची ही है, सूची एक को हमें सूची दो से सुमेलित करना है। लंबाद लंबरदार, लंबरदार हो जाएगा इंटेलिजेंस ऑफिसर से। बरीद, बरीद को हम करेंगे राज्य कानून से।
वाकयात नफीस, ये हो जाएगा समाचार रिपोर्टर और जवाबित ग्राम प्रधान को कहा जाता था। फिर से देख लेते हैं, लंबादर इंटेलिजेंस ऑफिसर, बरीद राज्य कानून से वाकिया नफीस, ये हो जाएगा समाचार रिपोर्टर और जवाबित हो जाएगा ग्राम प्रधान से। तो यहाँ पे कथन और कारण का क्वेश्चन आ गया है और हमें पहचानना है कि कौन सा कथन सही है और उसका कारण सही है कि नहीं है। तो चलिए सीधे कथन पर हम चलते हैं। कथन कहता है, सत्रहवीं शताब्दी के दौरान नव बाह्य संबंधों के बढ़ते हुए महत्व द्वारा प्रेरित आर्थिक वृद्धि मुगल भारत और प्रारंभिक आधुनिक यूरोप के बीच की कड़ी थी। ये बात सही है, इसे हम करेक्ट कर लेते हैं। आगे दे रहा है, मुगल भारत में प्रत्येक व्यापारिक प्रतिष्ठान शाही शासन पत्र के अंतर्गत चलता था, जिसने उसे भारतीय व्यापार करने के एकमात्र राष्ट्रीय अधिकार दिए थे। ये भी करेक्ट है। तो जो हमारा आंसर बन जाएगा वो ए आर दोनों ही सही हैं। नीचे हम देख लेते हैं ऑप्शन। ऑप्शन इसमें हमारा बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा कथन कारण पर ही आधारित है। सबसे पहले दे रहा है कथन, खान जहां किसी भी भूतपूर्व वजीर को प्रदान किए गए अधिकारों की तुलना में ज़्यादा व्यापक अधिकारों का प्रयोग करता था। करेक्ट है। इसके बाद दे रहा है, फिरोज शाह तुगलक ने अपने वजीर खान जहां को जिसको वो चाहे नियुक्त और निकाल देने की अनुमति दी। जिसको चाहे वो निकाल सकता था, नियुक्त करता कर सकता था। ये भी करेक्ट है। तो हमारा आंसर बन जाएगा ए आर दोनों ही सही है। यहाँ पे भी कथन और कारण का ही क्वेश्चन है। कथन कहता है, मुगल साम्राज्य सार्वजनिक खबरों के लिए आश्चर्यजनक रूप से तीव्र जानकारी चक्कर द्वारा संबंधित था। फिर से एक बार देख लेते हैं, मुगल साम्राज्य सार्वजनिक खबरों के लिए आश्चर्यजनक रूप से तीव्र जानकारी चक्कर द्वारा संबंधित था, ये सही होगा। फिर रीजन दे रहा है, मुगल बादशाह को दूरस्थ प्रांतीय राजधानियों से सूचना प्रतिवेदन कुछ दिनों में नहीं मिलते थे, जो कि जन श्रोतागण हाल में रोज पढ़े जा सकते। ये गलत है।
तो हमारा जो आंसर बनेगा ए सही है, आर गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह सूरी ने मालवा को कब विजय किया, कब जीता था? तो इसकी जीत हुई थी 1542 में। मिर्जा राजा का खिताब किसको दिया गया? तो मिर्जा राजा की जो उपाधि प्राप्त हुई थी ये जयसिंह को प्राप्त हुई थी। मराठा प्रशासन में मजुमदार था, तो मजुमदार कहा जाता था लेखा अधिकारी को। हल्दी घाटी की लड़ाई किसके बीच लड़ी गई? तो ये लड़ाई हुई थी मुगल और मेवाड़ के मध्य। निम्न को क्रमानुसार लिखिए, तो इसको क्रम में हमें बिठाना है। तो इसमें हमारा जो क्रम है वो हो जाएगा ऑप्शन बी। सबसे पहले रुकनुद्दीन फिरोज, इसके बाद रजिया सुल्तान, फिर मोइजुद्दीन, एक मिनट, हाँ, सबसे पहले रुकनुद्दीन हो जाएँगे, रुकनुद्दीन फिरोज शाह, रजिया सुल्तान, मोइजुद्दीन बहराम और अलाउद्दीन मसूद शाह। तो ये क्रम करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न को क्रमानुसार लिखिए। तो इसमें भी हमें क्रम के अनुसार ही लगाना है। सबसे पहले आ जाएगा, ये ऑप्शन हमारा करेक्ट है, नसीरुद्दीन कुबाचा, जफर खान, गाजी मलिक और इस्लाम शाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित को क्रम में लिखिए। तो इसे क्रम में हमें लिखना है, तो इसमें क्रम जो हमारा सबसे करेक्ट है वो हो जाएगा ऑप्शन ए। सबसे पहले देवगिरी, फिर रणथंबोर, फिर मालवा, फिर गुजरात। तो यहाँ हमारे जो मिडवल हिस्ट्री के क्वेश्चन हैं वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। और अगर आप इसकी सीरीज़ देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इसे चेक करिए। मैं एक बार आपको प्लेलिस्ट वॉच करा देती हूँ ताकि आपको आसानी हो इसे ढूँढने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमने प्राचीन इतिहास, यहाँ पे मध्यकालीन इतिहास, ये आधुनिक इतिहास और ये प्रैक्टिस सेट भी जिसमें एमसीक्यूज़ है टॉपिक वाइज हिस्ट्री के, और फिर ये है डिस्क्रिप्टिव स्टडी हिस्ट्री का। फिर अगर N T A U G C NET का फर्स्ट पेपर आप ढूंढ रहे हैं तो यहाँ पर आपके बहुत सारे पेपर आपको मिल जाएँगे। इसके अलावा प्रैक्टिस सेट ए है एमसीक्यूज हिस्ट्री बेस्ड, और सिविक्स का भी पेपर मैं सॉल्व करा रही हूँ। अगर आप टीजीटी एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उसमें दो विषय लेने पड़ते हैं। एक अगर आपने हिस्ट्री लिया है और सिविक्स लिया है तो इन वीडियोस को आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैंने उसी से रिलेटेड पेपर अपलोड किए हैं। फिर यहाँ पे और भी वीडियोस हैं जिन्हें आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर स्वयं से देख सकते हैं।
तो उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को जरूर प्रेस कर लें ताकि इस तरह का वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। ये फ्रेंड्स देख सकते हैं जो अभी हमने वीडियो अभी स्टडी की है वो वीडियोस इसमें आपको सभी मिल जाएंगे। इसमें कुल 35 वीडियोस अपलोड हो चुके हैं। यहाँ पे 2010 का पेपर मिल जाएगा। इस तरह से करके आपको दिसंबर 2019 का जो पेपर है वो भी इसी सीरीज़ में मिल जाएगा। तो okay friends, take care and bye bye.